जै मंगल अठ गाता नमबर एक यह जो अठ गाता है यानि कि आठ गाताओं में जो पहली गाता है पहली काहनी है यह उस समय कि यह जब सिधार्द गौतम बोधी ब्रेश के नीचे यानि जिस पीपल के पेड़ के नीचे बैठे हुए थे क्योंकि उनके बुद्धत उत्राप् उसको बोधी ब्रेश बोलते हैं उस पेड़ के नीचे जब बैठे हुए और विपस्तना साधना ध्यान में रथे तपस्या कर रहे थे तप में रथे उस समय वो अपनी सारी बुराईयों को बाहर निकाल रहे थे सारी बुराईयों को एक सब्द में जो बुला जाता है वो म पूराईयों का पूरा समूह उता उसको मार से ना बोलते हैं। मार का वीडियो आप देख लें। उसमें मार के बारे में बहुत अलग तरीके से और विस्तित रूप से जादा बताया गया है। तो ये उस समय की गाता है कैसे उन्होंने मार को पराजित किया और कैसे नहीं ये उनकी स्तिती में उनके गुर्णगान में गाई जाती हैं। दो पहले बताई जा चुकी हैं आप टीम 22 के वीडियो पे देख सकते हैं। ये इस परकार है। बाहुं से हैसम भिनिम्मित साव धंतंग गिरिमेख लंग उदित घोर ससेन मारंग दाना दी धम विधिना जित्वा मुनिंदो तंग तेज सा भवतु तेजया मंगलानी ये बहुत सुर में गाई जाती हैं पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं जो बुद्ध की स्तुती में गान करते हैं ये उनकी पहली गता है आप इसको नेट पर चेक कर सकते हैं इसको नारी की अवाज में नर की अवाज में बहुत सारे देश विदेशों में ये गाई जा इनको जयमंगल गाता बोलते हैं या जयमंगल अठ गाता बोलते हैं ऐन्ग का मतलब होता है बाजू यानि कि जो सरीर में बाजू होती है जिसको हम हैंड बोलते हैं, इसको बोलते है बाहू सहसम अभी निम्मित दो सब्दों से मिलके बनता है सहस माने होता है हजारो और अभी निम्मित अभी निम्मित का मतलब है अभी निर्मित यानि उनसे निर्मित हुआ बाहू सहस अभी निम्मित अभी निम्मित का मतलब है उसके निर्मान हुआ निम्मित हुआ है, निर्मान हुआ है, किस से, सावु धंतंग, सावु धंतंग का मतलब है, से आयुद वंतु, से आयुद वंतु का मतलब है, से माने साथ, आयुद माने हतियार, हतियार धारी है, जिसकी हजारों बाजुआ हैं, जिसके हजारों हाथ हैं, हतियारों के साथ में निर्मित है, बना हुआ है ये मार का वर्णन हो रहा है basically मार को एक मनुस्य का रूप में आकरती की रूप में, कहानी की रूप में दिखाया गया है कि एक ऐसी मार है जिसके हजारों हाथ हैं और हजारों हाथ में हतियार है गिरी मेख लंग उदितगोर ससेन मारं गिरी गिरी मेख लंग जिस हाती पे इस मार को दिखाया गया, यानि जो व्यक्ती है इसको देवपुत्र भी बोला गया है कथाओं में, देवपुत्र मार यानि ये जो व्यक्ती है, जो मार सेना का संचलन कर रहा है, ये एक गिरी मेखल नाम का जो हाती है उसके उपर सवार है ऐसा आप चित्रों में भी देखेंगे या अगर मार के चित्र ढूणेंगे M A A R करके नेट पर तो आपको बुद्ध बैठे हुए बीच में दिखाए देंगे और चार तरफ उसमें सेनाय होंगी उसमें नारी भी होंगी रूप सुंद्रे वाली इस्त्रियां भी होंगी उसमें हातों में हतिया लेके बहुत सारे कुरूप लोग भी होंगे और एक व्यक्ति उसमें हाती के ऊपर चलता हुआ होगा जो बुद्ध की तरफ मार रहा होगा उसको हाथी को नाम दिया गया है गरी मेखल और जो मार है, जो उसका सेनापती है उसको दिया गया है देपुत्त मार ये कालपनिक नाम दिये गये हैं ऐसे कोई नाम नहीं है क्योंकि वो ब्राइयों का पिर्तिक ये सब चीज दिखाई गइए हैं पोस्टर में या फोटो में या कहानी के अंदर ऐसा कुछ मुआ है नहीं वो पेड़े के नीचे आराम से बैठे हुए है और बुराईयों को देख रहे हैं और बुराईयों को निकालने की निया विपस्टना से कोशिस कर रहे है जो लोग विपस्था में जाते हैं, वो अपनी बुराईया निकाल के देखते हैं, कैसे निकलते हैं, बड़े इस पश्च देखाई देती है उदित गोर ससेन मारंग हाथ यह उस पे सवार है और क्या कर रहा है गौतम बुद्ध को मार रहा है उनको कह रहा है कि तुम जो बुराईयां उनको मत निकालो इन बुराईयों को रखो ये बुराईयां आपके अंदर ही रहने चाहिए इनको बाहर नहीं निकलना चाहिए कुछ हो जाए बार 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 ये ठीक ऐसे है जैसे आपने सराब शोड़ने की पृतिग्या की कि मैं अपनी सराब की ब्राई को बाहर निकालता हूँ और सराब को जब आप छोड़ेंगे तो आपको सराब बार बार अपने तरफ खीचेगी तो उसको खीचने के लिए बार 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 साई ताक्त लगेंगी कि आप सराब पीओ और आप कोशिस कर रहे हो कि अब मैं सराब ना पीओ तो ये आपस में जगड़ा चल रहा है आपके अंदर कि मुझे सराब नहीं पीनी है और सराब कहती है कि पीनी है दाना दी धम विधीना जित्वा मुनींदो दाना दी धम विधीना यानि दान देने की जो विधी है जो उन्होंने दान किये हैं पुन किये हैं जो अच्छे काम किये हैं उस विधी के द्वारा उस टेक्निक के द्वारा जो उन्होंने अपने करुणासील हिर्दे से सारे दान दिये हैं उस विधी के द्वारा जित्वा मुनिंदो यानि जो मुनिंद है जो मुनि है जो क्योंकि साक्य मुनि भी बोलते हैं उनको जो साक्य मुनि है वो जीत गए तं तंग तेज सा इस तेज से तुमारा जय मंगल हो यानि कि ये आपके लिए एक अच्छे बचन है कि तंग तेज सा भवतु तेज जय मंगल आनी इस तेज से इस बात के तेज से इस परताब से आपका मंगल हो ये है अठकता नंबर एक जो बहुत ही फेमस है जिसमें मार का वण देखने के लिए आप मार की जो वीडियो है उसको जरूर देखें क्योंकि मार बहुत इंपोर्टन चीज है पूरे-पूरे त्रिपिटक साहिते के अंदर अगर मार नहीं होगी तो धमों भी नहीं होगा यानि कि अगर मार नहीं होगी तो आपको खतम करने का तरीका कौन बता कर चलती है इसनिए मार वाला वीडियो देखेंगे तो आपको अच्छा समझ में आएगा धन्यवाद कर तरीक साहिए विल्यद्ग है तो आपको घ्क रगर मार नहीं में कर झालना ओटे क जाईगे कांगे साहल कहीं प्रवार के अचे बातों के दो फगता है, आपको को सबूददीं आप की अपना आप है, आपको को भेड़ी आपड़ीजा की प्रवबा से पांप में रखृया का अपके है। पर छो बोप बोड़ाँ वे बीद बीद दोरा गज कर दो दो को अजाओ वे शेट लाबभब जो रहे लिदा जो कि अनिए बीदी अजय को अर्म सबस्य का ओप जुटन झा झाल हुआज़कर दो नहीं है आधारी याभ मी अगारी को कि और में आधारी को गछितन खिया नहींकive इसांग सब्पाचिक जब है लोगा जया प्रिखा थे एक 18 को और कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हो लुचए थर अ कर काारव। कि यह करें भी अलड़ कोषब करें अलड़ का तराभवस्ट करें। कि एसरे डिए प्रफ्ट करें आ Hungary 2nd मैं ब्लड़ करें नहीं से लगते लिए 1-2 c. अलड़ करें लिए अलड़ साइड भी अलड़ कोसिते हैं नहास प्रापल कर दो जाद प्राप कर दो नहीं हो जाल नहीं हुआ हैं।